चलती ट्रेन में चड़ने के चक्कर में यात्रियों के साथ अक्सर हाथ्सों की तस्वीर सामने आती है ऐसी ही एक वीडियो सोशल मीडिया पर इन दिनों तेजी से वाइरल है मिली जानकारी के अनुसार स्टेशन पर रुकी ट्रेन से चाय पी ने उतरे बुज़र्ग दमपत्ती उस वक्त हडबडा कर ट्रेन की तरफ दोड़े जब उन्हें दिखा कि ट्रेन चल चुकी है और कहीं छूट न जाए हाथ में सामाल लिए ट्रेन पकड़ने की जद्दो जहद करते ये बुज़र्ग दमपत्ती अपनी ट्रेन छोड़ना नहीं चा रहे थे और इसी कोशिश में ये महिला चलती ट्रेन में चलती नजर आई और फिर हुआ वही जिसका हमेशा डर बना रहता है महिला जैसे ही ट्रेन के अंदर कदम रखती है उसका बैलेंस बिगड़ता है और वहे महिला ट्रेन के साथ गिसटी चली जाती है लेकिन महिला के पती ने हिम्मत और साहस कर पतनी को मजबूती से पकड़ कर रखा इसी बीच बिना देर किये आसपास खड़ यात्रियों ने बुजर्ग दमपत्ती की मदद की जिसके बाद प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच से महिला को बाहर खीच लिया जाता है लेकिन तब तक महिला गंभी रूप से घायल हो जाती है तो वहीं देखते ही देखते मौके पर भारी भीड जमा हो गई बिना देर किये स्टेशन पर तैनाद पुलिस कर्मी भी दोड़े दोड़े चले आए मिली जानकारी के अनुसार महरास्ट के पालघर जिले के वसई रोड रेलवे स्टेशन पर हुए इस दिल देहला देने वाले हाथसे में महिला को गंभीर चोटे आई हैं और उनका फिलहाल अस्पताल में इलाज चल रहा है महिला का नाम प्रमिला मारो बताया गया है जिनकी उमर लगबग 70 वर्ष है वो अपने पती के साथ गुजरात के भावनगर से हैदराबाद जा रही थी वसई रोड रेलवे स्टेशन पर दोनों चाय पीने उतरे थे अचानक ट्रेन चल दी और फिर ट्रेन पर चड़ने के चकर में यहाथसा हो गया जिसका वीडियो अब सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है वाइरल वीडियो में दिख रहे बुजर्ग महिला के पती के साहस की भी लोग जम कर सराहना कर रहे हैं जिसने समय रहते अपनी हिम्मत और साहस से बुजर्ग पतनी के साथ अन्होनी होने से बचा लिया रेलवे स्टेशनों पर इस तरहा के हाथसों की तस्वीर अक्सर सामने आती हैं पर अफसोस जल्दबाजी में लोग ये भूल जाते हैं कि कहीं ट्रेन पकड़ने के चक्कर में अपनी जिंदगी की गाड़ी पटरी से न उतर जाए दोस्तो टाइम 24 न्यूज भी आप से अपील करता है कि जब भी आप सफर करें तो इस तरह की लापरवाही बिल्कुल ना बरते दोस्तो बुजर्ग महिला के पती की हिम्मत और साहस को देखकर आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं बियोरो रिपोर्ट टाइम 24 न्यूज